हेलो फ्रेंट्स आज हम पढ़ने जा रहे हैं रिलेजिन्स लो और वीन्स लो फ्रॉम प्लैंक्स लो यानि कि हम प्लैंक के लो से रिलेजिन्स का लो भी प्रूव करेंगे और वीन्स का लो भी प्रूव करेंगे यह दूनों स्पेशल केस हैं फोर प्लैंक लॉव दो फ्रेंट्स आपने पढ़ा है कि वीन्स का लॉव शॉर्टर वेवलेंद जो ब्लैक बोडी रेडियेशन की ब्लैक बोडी की कैविटी है उससे जो रेडियेशन निकलता है उस रेडियेशन की एनरजी पर उन्हें टेरिया कर्व और रेमरा के बीच में जो कर्व होता है उसको रिप्रेजेंट करते हैं इस तरीके से और इसमें कुछ चीजे देखी गई थी कि जैसे जैसे कैविटी का टेंप्रेचर इंक्रीज होता चला जाता है तो यह जो पीक है वो एपेर होनी शुरू हो जाती है विजीबल रिजन में ह एपेर होना शुरू होती है वैसे तो ब्लैक बॉडी हर टेंप्रेचर पे रेडियेशन को एमिट करती है लेकिन वो इंफ्रारेड रिजन में होता है और जैसे जैसे टेंप्रेचर इंक्रीज होना शुरू हो जाता है और 800 कैल्विन या उससे ऊपर होना शुरू होता है तो एक peak दिखाई देने लगते है इस spectrum में और जो की shift होती चली जाती है shorter wavelength की तरफ जब हम black body का temperature increase करते चले जाते हैं तो वींस ने अपने law में बताया था जो formula दिया था उसके दो फॉर्मूले है एक तो lambda है इंटो t is equal to constant यानि कि यह peak की correspondence जो wavelength है lambda maximum और उस black body का temperature उन तोनों का multiple जो होता है वो constant रहता है और secondly जो वीं ने law दिया था वो यह बताया था कि shorter wavelength पर यह जो energy है वो lambda की fifth power की inversely proportional होती है ठीके तो यानि कि short wavelength पर वीं का law पूरी तरह से इस graph में match कर रहा है experimentally match करता है लेकिन longer wavelength पर यह इस curve को explain नहीं कर पाता है उसके बाद Rayleigh Jeans ने भी black body cavity के radiation के इस curve को explain करने के लिए classically body को trade किया और equipartition of energy लेकर इस graph को समझाने की कोशिश की लेकिन उनका shorter wavelength पर तो experimentally agreement था agree कर रहा था इस graph से उनके जो result है लेकिन shorter wavelength पर वो नहीं कर रहे थे और सारे shorter wavelength पर energy maximum हो रही थी जिसे ultraviolet keteroskop को भी कहा गया तो friends इस तरह से ये वीन का law है और ये रिलेजीन का law है और plank का law जो था वो experimentally shorter और longer wavelength दोनों पर applicable हो रहा था यानि plank के law ने जिसमें उन्होंने radiation को quanta की form में consider किया था और ये बोला था कि जो electromagnetic radiation की energy होती है वो continuous नहीं होती है वो quantized होती है यानि छोटी-छोटी packets के form में होते हैं जिनकी energy quantized है h new या h new का integer multiple है उस चीज को consider करके plank ने अपना formula दिया था और उस formula को जब shorter wavelength और longer wavelength पे लगाया तो पूरी तरह से वो experimental curve को explain कर पाए थे हर temperature पर, cavity के हर temperature पे इस particular lecture में हम plank के उस radiation के formula से religions और winds law को explain करेंगे friends थोड़ा सा हम यह देख लेते हैं कि जो plank ने energy के लिए equation दिया था यह energy in the frequency range d new है यह number of modes into average energy of oscillator इससे निकल के आया था number of mode के लिए मैंने एक calculate करने के लिए lecture बनाया हुआ है वहां से आप देख सकते हैं कि cavity के अंदर जो electromagnetic radiation है उनकी energy wavelength पर जिस तरह distribute होती है मतलब कितने number of modes बन रहे हैं कितने number of allowed frequency है उसको standing wave से consider करके किस तरह से calculate किया था और यह result निकाला था यह आप देख सकते हैं मेरे पहले lecture में और average energy of oscillator plank नहीं consider किया था कि जो black body है उसकी cavity है उसमें जो atom है वो oscillator की तरह behave करते हैं और oscillator की जो frequency है वो characteristic frequency होती है और quantized frequency होती है उस चीज को consider करके total number of atoms या total number of oscillator consider किये गए थे और उनकी energy निकाली गई थी और उसकी help से average energy निकाली गई थी जो कि h new upon e की power h new upon kt minus 1 थी तो इस तरह से plank नी in the frequency range d new energy जो थी उसके लिए यह expression दिया था ठीके और अगर इसको wavelength reason में निकाला जाए तो हमें पता है new is equal to c upon lambda यह frequency और wavelength के बीच में relation होता है और इसकी help से अगर d new की value निकाले जाए तो minus c upon lambda square d lambda के एक बलोगी friends यह negative sign यह represent कर रहा है कि जैसे new बढ़ता है और lambda decrease होता चला जाता है यह graph तो हमने बता रहा है e versus lambda graph और अगर इसको e versus new graph बनाए तो situation उर्टी हो जाएगी क्योंकि longer wavelength reason यानि shorter frequency shorter wavelength reason यानि longer frequency तो इसको आपको ध्यान में रखते हुए negative sign यहां पर आया जरूर है लेकिन हम इसको consider formula में नहीं करेंगे यह सिर्फ बता रहा है कि जैसे जैसे new बढ़ता जा रहा है lambda कम होता जा रहा है तो हम इस चीज़ को अगर इस formula में रखते हैं तो यह formula generate होता है plank के लिए 8 pi new की value आपने c square upon lambda square c cube c upon lambda फिर से रखा new की value एकी power hc upon lambda kt minus 1 and then यह हमने d new की value रखे है minus c upon lambda square d lambda और इसके help से 8 pi hc upon lambda की power 5 1 upon e की power hc upon lambda kt minus 1 यह formula निकला है प्लांक का formula है यह wavelength reason में ठीक है फ्रेंड्स अब इस formula की help से especially इस formula की help से हम यह जो रिवीन का law है जो की shorter wavelength पर है applicable और यह relay का longer wavelength पर applicable है इस पर लगा कर इन दोनों का प्लांक के formula से दिखाएंगे कि यह प्लांक के लिए special case हैं दोनों ठीक है फ्रेंड्स तो इसको हम अटा देते हैं देखिए सबसे पहले हम shorter wavelength ही बात करते हैं पर shorter wavelength लैम्डा बहुत छोटा होगा तो ए की power hc upon lambda kt की value क्या होगी आप देखिए लैम्डा जब छोटा है तो यह value increase हो जाएगी और अगर हम इसकी बात करें तो इसमें से और minus subtract होगा है जब यह value बहुत बढ़ गई है लैम्डा बहुत कम है इसकी power यानि increase हो गई डेनोमिनेटर कम होता है तो exponent की value बढ़ जाएगी उसकी comparison में जो 1 है 1 को आप negligible मान सकते हैं तो आपने यह formula बना लिया e की power lambda d lambda is equal to 8 pi hc upon lambda की power 5 और इसे negligible जब 1 को negligible मान लिया आपने तो यह उपर चला जाएगा ठीके friends अब हम क्या करें है 8 pi hc को constant a मान लेते हैं let this और hc upon k को हम b मान लेते हैं तो क्या हो जाएगा formula a upon lambda की power 5 e की power minus b upon kt ठीके d lambda यहां पर रहे गई यहां पर भी d lambda है या फिर बन जाएगा a upon lambda की power 5 e की power या फिर हम इसको कह सकते है function of lambda t यह lambda है हमने hc upon k को b माना है क्योंकि यह constant है h की plank constant c velocity of light k bolzman constant इन सबको आपने constant b मान लिया है और अब यह बच गया है function of क्योंकि t change हो रहा है तो इसलिए t भी variable है और lambda भी variable है तो इस तरह से formula निकल के आ रहा है तो यह formula compare करके देखें तो क्या हुआ वीन्स का formula for shorter wavelength वीन्स के according shorter wavelength पर energy और lambda के बीच में lambda के 5th power के inversely proportional होती है energy और इस तरह से increase करती है तो उन्होंने अपना जो formula दिया था यह experimentally agree कर रहा था experimental curve से agree कर रहा था और यह हमने plank के derivation से निकाल लिया है अब हम बात करते हैं religion का longer wavelength पर और उसके बाद हम lambda m into t की value निकालेंगे देखें फ्रेंड्स for longer wavelength लैम्डा वेरी वेरी greater के लिए तब हम इस वाले formula में देखें कि लैम्डा कर बहुत ज्यादा पड़ा होगा तो यह term बहुत छोटी हो जाएगे यह term बहुत छोटी हो जाएगे तो e की power x तो हम 1 plus x लिख देते हैं for x is very very less than 1 ऐसे लिख देते हैं तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं e lambda d lambda is equal to 8 pi hc upon lambda की power 5 और इसमें हमने लिखते हैं इसको हम लिखेंगे 1 plus x लिखना है 1 plus और x power के है hc upon lambda kt minus 1 तो 1 से 1 cancel हो जाएगा और यह आपका जाएगा lambda उपर चला जाएगा lambda kt upon hc hc से hc cancel और यह हमारा 8 pi kt upon lambda की power 4 तो friends d lambda हर किसी में रहे गाई तो इसमें भी d lambda है यह भी d lambda है और यह भी d lambda है तो e lambda d lambda is equal to this अब आप इसको compare कर सकते हैं religion's law से तो religion के law के according longer wavelength पर u lambda d lambda यह भी energy को represent करता है e lambda भी इसलिए confusion मत होईगा तो यह energy radiated per unit area है और 8 pi kt upon lambda की power 4 t lambda तो plan की इस formula से longer wavelength पर हमने प्रूफ कर दिया है religion's का law अब हम Viz का law का first statement lambda m into t भी इसी formula से निकालेंगी देखे फ्रेंड प्लांड का यह जो वाला फार्मूला है plan का यह lambda m क्या represent कर रहा है maximum peak maximum peak को represent करता है और maximum on minima के लिए अगर हम यू इसको with respect to d lambda यानि e lambda upon d lambda करें d e lambda और इसको 0 रखें उसकी help से जो value निकल के आएगी वही maximum on minima को represent करते है अपने maximum on minima देखा हुआ है कैसे निकालते हैं तो हम क्या करें है पहले इसको differentiate करें यह d lambda है d lambda है इसको हम negligible मान रहे हैं यह e lambda की value इसकी correspond आ गई है और इसको हम differentiate कर रहे है और 0 के equal रख रहे हैं और with respect to d lambda हम इसको differentiate कर रहे हैं तो friends हमने क्या किया 8 pi hc यह constant है हमने अभी बहार ले लिया है और lambda की power minus 5 लिया है इसको उपर ले गए है और e की power hc upon lambda kt minus 1 की power minus 1 किया है और इसका differentiation with respect to d lambda is equal to 0 के equal रखना है ठीक है अब हम इसको differentiate करके यह e lambda की value है तो हमने यह रखे है और इसको 0 के e पर रखा है अब हम इसको हटा देते हैं क्योंकि expression काफी लंबा होने वाला है अब हम क्या कर रहा है अब हम क्या कर रहा है अब हम इसको डिफरेंशेट कर लेते हैं माइनस 1 और यह e की पावर माइनस hc अपॉन लेमडा के टी माइनस 1 की होल पावर माइनस 2 फिर उसके बाद हम इस वाले position को differentiate करने वाले हैं तो पहले तो exponent of hc अपॉन लेमडा के टी आपका आजाएगा फिर उसके बाद हम इस पूर इस टर्म को differentiate करेंगे इसकी वाल्यू आजाएगी माइनस hc अपॉन लेमडा स्कॉर के टी क्योंकि लेमडा इसमें है और डिनोमिनीटर में है तो माइनस का लेमडा स्कॉर जाएगा constant ऐसे ही रह जाएगी और इस पूरे की वाल्यू जाएगी 0 ठीके फ्रेंड यह 0 गया उधर जाके constant value हटा दी हमने तो हमारे पास लेमडा के बाद माइनस 5 भी बाहर आ गया है तो आपके पास बचा 5 अपॉन लेमडा ठीके यह माइनस साइन है यह माइनस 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 प्लस हो चुके है और जब हम 0 के उधर ले जाएगर तो यह आप यह निकल जाएगा एक लेमडा बचेगा तो यानि आपके पास यहाँ 5 अपॉन लेमडा बचा है और second term equal to के उधर ले जा रहे हैं और यह आपका 1 अपॉन अपॉन E की पावर SC अपॉन लेमडा के टी माइनस 1 क्योंकि माइनस 1 पावर है तो हम इधर ले गए है और इधर ल हमने यहाँ से एक और कैंसिल कर दिया यह भी हत किया है अब हमारे पास यह बचा है अब हम क्या कर रहे हैं Hc अपॉन लेमडा के टी उसको constant मालने कुछ X माल लेते हैं तो यह थोड़ा सा reduce हो जाएग equation यह E की पावर X E की पावर X माइनस 1 देखें हमने क्या माना है Hc इस तरह से तो अब हमने क्या किया 5 अपॉन X किया इसको और X से नीचे डिवाइड कर दिया is equal to 1 अपॉन 1 माइनस E की पावर माइनस X कोई प्रॉब्लम तो नहीं है तो अब हम इसको इधर ले आया है is equal to 0 फ्रेस इस equation का एक ही solution होगा जो X की value आएगी 4.965 ठीक है यह जो equation निकाली है इसका एक ही solution है और X की value निकल के आती है यह और हम इसको यह X को यह माना है तो यानि Hc अपॉन lambda kt इसकी value हो गई 4.965 और सब तो constant है friends के यह लैमडा और t ही variable है hc के constant है तो इनको भी धर लेके चले गए तो lambda t जो है उसका multiple constant होगा आप मेरी बास समझ रहे हैं hc अपॉन k जो है lambda t इधर ले जाए इसको इसे इधर को divide कर दी तो यह lambda t is equal to constant निकल जाएगे और यह एक ही value के correspond है तो इसलिए lambda maximum यह lambda m से represent करेंगे और यही वीन का law है इनका first state में जो यह है यह हमने प्रूव कर दिया है plank radiation law से तो friends यह lecture यहीं खतम होता है next lecture में फिर मिलते हैं thank you